दोस्तो फुलवारी चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आज हम फिर एक नए वीडियो के साथ आप से मिल रहे हैं आज का ये जो वीडियो है ये स्नेक प्लांट पर हैं आप देख रहे हैं मेरे सामने कुछ स्नेक प्लांट की वराइटी रखी हुई हैं तो इस वीडियो में हम लोग दोस्तो इसी स्नेक प्लांट के बारे में आज हम जानेंगे इसके बारे में समझेंगे तो वैसे तो स्नेक प्लांट की कई वराइटी होती हैं 500 वराइटी स्नेक प्लांट की मिलती हैं लेकिन दोस्तो मेरे पास इस समय केवल तीन ही वराइटी ह आपको मैं दिखाती हूँ देखिए एक यह वराइटी है यह जो स्नेक प्लांट है थोड़ा लंबा होता है प्लांट और यह अगर अच्छा सा गंबला दे दिया जाए तो दो धाई फुट तक भी उचाई ले लेता है और अगर जमीन में लगाते हैं तो थोड़ा और अधिक आप मिल्शन रहोंता है तो तो स्नेक प्लांट इसलिए अगर आप ध्यान दीजेए तो इसकी जो ईस्टेम है यह देखिए इसका जूपर का हिस्सा है वो साब के फण की तरह से आपको दिखाई दे रहा है तो इसी लिए इसको प्लांट का आ जाता है और जैसे उसके किश चितकबरे बने रहते हैं डिजाइन जैसी बनी रहती है तो कुछ इसकी पत्तियों में भी दोस्तों वैसी ही डिजाइन पाई जाती है इसलिए इसको स्नेक प्राइन्ट के रूप में भी जाना जाता है और दूसरी वराइटी अगर मैं आपको दिखाऊ तो देखे वो उससे थोड़ा सा छोटा है और इसकी पत्तियों का जो डिजाइन है देखे उससे थोड़ा सा अलग है हटके है इस वाले में देखे किनारे किनारे आपको बहुत अच्छे बीच में डिजाइन है हरे रंग में और किनारे यलो इसकी आउटलाइन बनी हुई है हर पत्ति की लेकिन अगर इस वरायटी में देखिए तो इसमें यलो आउटलाइन आपको नहीं मिलेगी और इसका जो बीच का भी डिजाइन है वो थोड़ा सा अलग है एक जो तीसरी वरायटी मेरे पास से देखिए ये मेरा प्लांट है ये बहुत ही छोटे डिजाइन इसके होते हैं इसकी भी धिजैन देखिये थोड़ी सी अलग है और इसके बाद जो है इसमें अगर आप धियान से देखेंगे तौझ एक फूल की तरह एक पौधा है पौधा है यह अपने आप में पहले नमबर पर इसका नाम है यह वायू को शुद्ध करता है तो हम अगर इसको अपने इंडोर में भी रखते हैं अंदर रख लेते हैं या आउट्डोर रखते हैं तो यह हमारे हवा को भी साफ सुत्रा करता है तो यह पौधा लगाना बहुत अच्छा रहता है घर में आप मात्र के पानी की जरूरत होती है आप इसे हफ्तों पानी ना दीजिए हफ्ता दस दिन आप बिल्कुर इसमें पानी ना डालिए तो इस पौधे पर कोई फरक नहीं पड़ता है और यह आराम से चलते चले जाते हैं मैं आपको दिखाओं मेरा देखे एक पौधा है जो यह मेरा गंबले में लगा हुआ था और गंबला तूट गया था किसी कारण से तो मेरा धका लगने से तूटा था तो इसको मैं फिर दूसरा पौट नहीं दे पाई और ऐसे ही मिट्टी सहीद पौलिथीन में देखे भरके रख दिया और पौलिथीन भी हर जगह सब यह फट च देखे अभी भी बहुत ही मजबूत है विल्कुल जैसे ही निकला था उसी तरह है कोई असर नहीं हुआ है तो कहने का मतलब यह है कि अगर इसको आप पानी नहीं देते हैं बहुत दिनों तक तो यह महिने बर भी अराम से चल जाएगा और इसमें एक चीज करनी जरूरी होत तो आप थोड़े थोड़े दिनों पर छेचे महिने पर आप इसके कुछ इस्टिक्स को जरूर निकाल दीजिए गमले से नहीं तो यह इतना भरता चला जाएगा कि गमले से अलग करना एक टाइम ऐसा आता है कि गमले से अलग करना इसको बहुत ही मुश्किल हो जाता है और देखे इसने डिब्वे को तोड़ना शुरू कर दिया मैंने देखा दो तीन जगह से चिटक गया है तो आप समय रहते ही इसके स्टिक कम करते रहें नहीं तो यह गमले को भरकर एक दिन यह गमले से टूट भी जाता है अगर मिट्टी का गमला है तो जरूर फोट जाता है यह चोटा वाला है देखे यह बहुत भर गया था मैंने इसमें से चार छे स्टिक निकाल दी है तो यह अब सही लग रहा है तो इस तरीके से हम इसको करते रहें और चोटा गमला पढ़ रहा है तो इसको बड़े गमले में लगा दें पानी की जरूरत नहीं है धूप में इ दूप में रहेगा तो फिर इसकी जो पत्तियां है उसका जो कलर है उसकी जो चमक है वो फीकी पर जाएगी तो दोस्तों यह अपने इंडोर में और आउटडोर में चायादार जगह में लगाने के लिए बहुत ही अच्छा पौधा है आप इसे कमरे में ऑफिस में कहीं भी लगा सकते हैं और यह हवा को भी साफ सुत्रा रखता है तो इस तरह के पौधे हमें ज्यादा से ज्यादा लगाना चाहिए तो आप भी ऐसे पौधे को स्नेक प्लांट को अपने घर में जरूर जगह दीजिए और अब इस वीडियो को यहीं समाप्च करती हूं अच्छा ल